वेलकम टू दा चैनल स्टूडेंट्स तो यह हमारे पास NEED 2017 एक्जाम में से कोडिनेशन कमपाउंट्स के साथ रिलेटर एक बहुत ही इंपोर्टन प्रोब्लम सो स्टार्ट करते हैं इसकी स्टेटमेंट पहले रीड करते हैं सो पिक आउट दा क्रेक्ट स्टेटमेंट विद रिस्पेक्ट टू MNCN6 उपर चार्ज है 3 नेगटिव मतलब इसकी हमें हाइबर आइशन स्टेट और इसकी जुमेटरी देखनी है तो 6 अटैच हुए हैं लगाइगेंट तो यह डेफिनेटली क्या होगा ओक्टाहेटरल तो यह तो हमारे पास हो गया क्लियर के ओक्टाहेटरल कम्प्लेक्स होने वाला है क्यूंकि इसमें कितने जुड़े हुए हैं 6 जुड़े हुए हैं MNCN6 है और उपर चार्ज है 3 नेगटिव अब देखिए जब कोई भी complex होता है octahedral तो उसमें दो ही हमारे पास option पचते हैं जो के दो option होते हैं यहाँ पर जो उनकी hybridization state हो सकती है एक हो सकता है sp3 d2 या फिर हो सकता है d2 sp3 ठीक है so sp3 d2 और d2 sp3 दो ही option है इनके बारे में अब हमें ध्यान से देखना है तो सबसे पहले मैं आपको इनकी एक basic बात के बारे में बता देता हूँ जब होते है sp3 d2 ठीक है जिसके साथ हमें directly answer मिल जाएगा कोई electronic configuration की solving की हमें कोई जरूरत नहीं पड़ेगी ठीक है यहां पर outer orbitals use हो रहे हैं ठीक है तो इसे हम कहते हैं outer orbital complex outer orbital complex so outer orbital complex form होने का मतलब क्या है कि यहां पर no pairing of electrons ठीक है ना pairing of electrons नहीं हुई है no pairing of electrons इसका मतलब क्या है कि हमारा जो eigen जुड़ा होगा वो क्या होगा weak field होगा ठीक है ना अगर strong field होता तो क्या हो जाती pairing हो जाती तो मतलब आपको क्या याद रखना है कि जब जुड़ा हो weak field to no pairing of electrons मतलब high spin complexes बनेगे यह सब कुछ हो जाएगा इसमें दूसरे का opposite हो जाएगा बिल्कुल ठीक है तो पहले एक को याद रखें कि अगर sp3 d2 hybridization है तो इसका मतलब जो outer d-orbitals use हुए हैं तो outer होने का मतलब क्या है कि electrons की pairing नहीं हुई है इसलिए जो हमारे inner d-orbitals होते हैं वो हमारे लिए available नहीं हो पाए है इसका मतलब क्या है कि जो आइगेंट से वो weak field थे इसलिए उनसे pairing नहीं हो सकी ठीक है इसका मतलब वहाँ पर unpaid electron से ज्यादा होंगे तो वो high spin complex find अब इसका answer डिरेक्ट है यह कौन सा है this is strong field लाइगेंट ठीक है cn is strong field लाइगेंट ठीक है आपने series को देखा होगा सबसे strong में से एक है जो सबसे strong होते हैं ठीक है अगर strong field है तो इसके opposite क्या होगा d2 sp3 बने d2 sp3 मतलब क्या होगा कि अब यहाँ पर pairing हो चुकी है और हमारे inner orbital complex बने है यह कौन सा बनेगा inner orbital complex और इसे हम क्या कहते है low spin complexes ठीक है तो वैसे तो हमारा answer यहीं से हो चुका है कि d2 sp3 and octahedral मतलब हमारा c option right है ओके बट फिर भी अगर आपको इसकी electronic configuration बनानी है तो आप उसे भी बना कर देख सकते हैं तो सबसे पहले हम mn की oxidation state soul करते हैं कितनी बनेगी इसकी बनेगी माइनस 6 यह दूसरी तरफ जाएगा प्लस 6 उपर चार्ज है माइनस 3 तो यह बन गी हमारी प्लस 3 ठीक है oxidation state soul की है mn की ओके next is the mn का atomic number कितना होता है 25 ठीक है तो इसकी electronic configuration क्या बनेगी आर्गन 18 4s 2 3d 5 ठीक है हाफ बनता है अब यहां से बना है 3 positive so means that mn 3 positive में क्या बच जाएगा आर्गन दो electron यह गए जब हमें remove करने है तो s के एक और remove होगा तो यह बचेंगे 3d4 ठीक है now 3d4 है और 4s है और 4p ठीक है पहले हमें 3d4 रख लेने हैं और अब जब यहां पर कोई strong field ला आईगेंट आएगा तो क्या होगा ठीक है अब देखिए क्या होगा कि यह इसके 5 orbitals बना लेते हैं यहां से एक electron चला जाएगा इसके पास ठीक है तो यहां पर बन जाएंगे दो और यह दोनों ऐसे ही रहेंगे क्योंकि inner orbitals में से हमें सिर्फ दो ही चाहिए होते हैं empty तो वो दो हमारे अराम से बन जाएंगे बट अब यहां पर दो electrons भी हैं unpaid तो यह complex जो है वो paramagnetism भी show साथ में ही करेगा ठीक है तो ऐसे आप किसी भी complex के बारे में complete information with the help of strong field है या weak field है ला आइगेंट एंड साथ में आप वेलेंस बॉंड ठीक के अकोडिंग उनकी यहां पर hybridization state के साथ उनकी geometry के बारे में भी जान सकते हैं ठीक है तो आई होब के आप सब को यह concept understand हो गया होगा तो ऐसी और भी वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें एंड डिस्क्रिप्शन बोक्स में आपको बाकी सभी important वीडियो के links मिल जाएंगे thanks for watching this video